Hello my dear friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study IAS and PCS में। और चलिए आज आपकी एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर देते हैं। जल्दी आंसर की आने वाली हैं, तो आप लोगों को उसके लिए पहले से प्रिपेयर रहना चाहिए। और एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू करने से पहले बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करूँगी मैं आपका, आप सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। और सब्सक्राइब करने के साथ में आपका आगे एक बेल आइकन बना रहता है, उस पर क्लिक कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो उससे क्या होगा कि कोई भी वीडियो बनेगी आपके पास में सबसे पहले पहुंचेगी, ठीक है। और आंसर की इसलिए बना रही हूँ जिससे कि आपको आगे जब आंसर की आएगी, कुछ दिन में आने वाली है, बहुत जल्दी ही रिलीज़ होने वाली है, तो आप लोगों को आंसर की देखने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बताने जा रहे हैं कि आप आंसर की को कैसे देख सकते हैं। क्योंकि अभी क्या होगा, आंसर की आएंगी और आंसर की थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है, इसकी सिंपली आप चेक नहीं कर पाएंगे। और जिन लोगों को चेक करनी आती है बहुत अच्छी बात है, और जिन्हें नहीं चेक करनी आती है उनके लिए हेल्प के लिए ये वीडियो है। यहाँ पे जो क्वेश्चन आएगा उसमें क्वेश्चन जो है क्वेश्चन आईडी से आपको चेक करना पड़ेगा और ऑप्शंस की भी आईडी होती हैं, है ना। तो किस तरीके से चेक करते हैं, कैसे देखेंगे, एक अलग ही पैटर्न होता है, ठीक है। तो उसमें क्या है, आपको पहले से उसे डाउनलोड कर लेना है ना, आंसर की का जो पेज आएगा उसे डाउनलोड कर लेना, क्वेश्चन वाला जो आएगा, क्योंकि आप डाउनलोड नहीं करेंगे फिर बाद में क्या होता है वो चला जाता है। काफ़ी सारे स्टूडेंट को ये भी कन्फ्यूज़न होता है ना। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना, ठीक है, और शेयर ज़रूर करना, क्योंकि शेयर is caring, ठीक है। शेयर करने से क्या होता है कि अगर आप आपके किसी फ्रेंड का मान लीजिए कि आंसर की आया और उसे वो देखना नहीं आता है और बाद में वो डाउनलोड भी नहीं कर पाया, तो उसे एक प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी। I hope आप समझ रहे होंगे। किसी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इतने समय के बाद पेपर कंडक्ट करा है और उसके बाद में आंसर की की भी हम लोग कितने समय से वेट कर रहे थे, है ना। तो स्टूडेंट्स को काफ़ी सारी चीज़ों से फेस करना पड़ता है प्रॉब्लम को। किसी किसी को नेट की भी इश्यूज़ होती हैं जो कि सिटी में नहीं है। तो I hope आप समझ रहे होंगे। अगर आप शेयर करेंगे, आपकी एक शेयर की वजह से कितनी सारी हेल्प किसी की हो सकती है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ठीक है, बने रहिए, पूरे वीडियो को देखिएगा ज़रूर और सब्सक्राइब और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। चलिए देख लेते हैं। तो आंसर की आने वाले हैं बहुत जल्दी, डैम श्योर इस वाले वीक के अंदर आपके जो आंसर की हैं वो रिलीज़ हो जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है, मैं आपको बताती हूँ कैसे देखना है। आप शुरू करते हैं वीडियो। ये है जैसे सपोज एक क्वेश्चन है, है ना। अब क्वेश्चन में आपको यहाँ पे मैं दिखा दूँ, ये देखिए, ये क्वेश्चन पूरा पैटर्न देख के चलिएगा, इस तरीके से क्वेश्चन रहेगा। और ये यहाँ पे, ये तो आपका पेपर आएगा जो आपने सॉल्व किया है ना, आपने जो क्वेश्चन पेपर, तो उसके अकॉर्डिंग देखिए ये एमसीक्यू क्वेश्चन टाइप लिखा है, ये लिखा है क्वेश्चन आईडी। क्या लिखा है? क्वेश्चन आईडी। ये है आपकी क्वेश्चन आईडी, ठीक है, ये जो नंबर है। अब इसके लास्ट के आप नंबर देख लेना, लास्ट के नंबर चेंज हो जाते हैं, ठीक है। लास्ट के टू नंबर नहीं, लास्ट के एटलीस्ट फोर नंबर देखिए, जैसे वन सेवन फोर टू, ठीक है। अब आपने चूजन ऑप्शन कौन सा था आपका, क्वेश्चन आईडी, तो ये हो गया।
देखिए क्वेश्चन आईडी तो ये वाला हो गया, ठीक है, जहाँ पे लिखा हुआ है this is question ID. अब इसके फोर नंबर आप देख लो, ठीक है, या फाइव देख लो, वन सेवन फोर टू देख लो या फिर टू वन सेवन फोर टू देख लो। हम देख लेते हैं वन सेवन फोर टू, ठीक है। सपोज हमने ये देख लिया, क्वेश्चन आईडी ये है। अब इसमें स्टेटस क्या है, आंसर। अगर आपने आंसर नहीं किया होगा तो ये यहाँ पे आंसर नहीं दिखाएगा, ठीक है, नॉट आंसर्ड हो जाएगा। आपका ऑप्शन कौन सा था, सेकंड ऑप्शन था। यहाँ पे देखते हैं ऑप्शन टू, ठीक, ऑप्शन टू ये है और इसकी जो ऑप्शन आईडी है वो ये है, ठीक है। ये है लास्ट में five three five three four eight, okay. तो five three four eight suppose आपने इसका ये ऑप्शन चूज करा हुआ है, तो अब हम देख लेते हैं इसका, इसे हमें ऑफिशियल की से कैसे चेक करना है। अब आप देखो ये आ गए हम कहाँ पे, ये हम आ गए हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, ठीक है। मैंने कहा था ये आप जैसे ही खोलोगे ना वहाँ पे वेबसाइट पे जाके, तो वेबसाइट पे सबसे पहले ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज आपको डाउनलोड कर लेना है, वैसे ये डायरेक्ट डाउनलोड ही होता है, ठीक है। और जहाँ फाइल डाउनलोड हुई है वहाँ से आपको हर बार चेक करना है। तो ये आपके आपका ये है, हम जो दिखा रहे हैं वो जून ट्वेंटी ट्वेंटी वाला है। अब देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज आएंगे, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, बहुत जल्दीबाजी में काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। और यहाँ पे शिफ्ट भी दी हुई है, ठीक है। अब आप देखिए इस तरीके से मैं स्क्रॉल कर देती हूँ, बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, देखिए, ठीक है। अभी मैं रैंडमली आपको केवल समझाने के लिए बता रही हूँ, कोई किसी का पेपर नहीं चेक करा रही हूँ। ये देखिए, ये पॉलिटिकल साइंस का है, सेकंड शिफ्ट का है, ठीक है। ऐसे ही रैंडमली हम किसी को भी देख लेते हैं। सपोज हम क्वेश्चन आईडी देख रहे हैं, यहाँ पे ये साफ लिखा हुआ क्वेश्चन आईडी, ठीक है। आपका सपोज यही सब्जेक्ट था, यही शिफ्ट था, और ये है करेक्ट ऑप्शन आईडी, यहाँ भी question ID and correct option ID है। अब आप देखेंगे आपका क्वेश्चन कौन सा वाला है, इसमें से आप मैच कर लीजिए। सपोज हमारा ये वाला क्वेश्चन है, तो इसका कौन सा वाला आईडी ऑप्शन सही है, ये वाला, ठीक है। क्लियर दिख रहा होगा आप लोगों को, मैं जूम कर देती हूँ। ये देखिए, ये देखिए, सपोज मान लें ये वाला क्वेश्चन था, ठीक है, क्वेश्चन आईडी ये है और करेक्ट ऑप्शन कौन सा होगा, ये होगा। तो आपको मैच क्या करना है, इसके लास्ट फोर ऑप्शन देख लीजिए, फोर नंबर देख लीजिए ऑप्शन के, एट सिक्स जीरो टू, ठीक है। तो अब हम जब मैच करेंगे ना तो हम इसको देखेंगे, ठीक है, क्वेश्चन आईडी ये वाली और ये, तो लास्ट टू एट वन फाइव six और एट सिक्स जीरो टू है ना, ऐसे करके। और जब हम जाएंगे वापस, देखिए सपोज हम यहाँ पे देख रहे थे, ये एक्चुअली मैच नहीं करेंगे, ये अलग हैं, है ना। तो हम देख लें, अगर हमने ये वाला देखा था तो देख लेते हैं, ठीक है। जैसे ये वाला क्वेश्चन आईडी है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन आईडी है, अब ये मैच नहीं कर रहा है ना, तो कुछ बच्चों को तो यही कंफ्यूजन होता है, उन्हें लगता है क्वेश्चन नंबर वन पे जो यहाँ लिखा हुआ है वही क्वेश्चन नंबर वन पे वहाँ लिखा होगा आंसर की में, तो ऐसा ज़रूरी नहीं है, फिर बता रही हूँ मैं आपको, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं होगा, ये मैच नहीं करेंगे। तो आपको क्या देखना है, क्वेश्चन नंबर नहीं क्वेश्चन आईडी मिलाना है, ठीक है, और ऑप्शन नंबर नहीं ऑप्शन आईडी को मैच करना है, ठीक है। आपको आराम से सारी चीज़ें समझ आ रही होंगी ना मैं क्या कह रही हूँ। यहाँ पे जो ऑप्शन आईडी है वो देखनी है, पीछे से फोर डिजिट, ठीक है। पूरा पूरा नंबर लेंगे तो, तो फिर बहुत टाइम लग जाएगा। इस तरीके से आपको मैच करना है। इस चूजन ऑप्शन नंबर टू का केवल यहीं पे यूज़ है, बाकी सारे में ऑप्शन आईडी। जब आप आंसर से मैच करेंगे ना तो क्या मैच करने वाले हैं, option ID and question ID. तो I hope अब आपको समझ आ गया होगा। और जैसे ही आएगा ना, जैसे ही result आएगा तब भी मैं वीडियो इसकी बना दूंगी, तो आप लोगों को और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। और ये देखिए ऐसे सब्जेक्ट वाइज लिस्ट रहती है, आपका जो सब्जेक्ट है आप उसी को देखिएगा। अभी देखिए कितने सारे हैं, है ना। तो आपको क्वेश्चन इसमें देखने पड़ेंगे कौन सी कौन सी आईडी के आपके क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपको मैच करने हैं और यहीं पे आपको सारा कुछ मैच हो जाएगा। ये क्वेश्चन आईडी, ये ऑप्शन आईडी, लास्ट के फोर डिजिट्स जो हैं उनको मैच करा लीजिएगा तो आपको पता पड़ जाएगा। एक कॉपी पेन लेके बैठना और अपने मार्क्स भी टैली कर लेना। फिर मैं बता देती हूँ इसमें ऑब्जेक्शन कैसे होगा, है ना। सपोज जैसे मान लेते हैं कि ऑब्जेक्शन हो रहा है, सपोज हमें ये लग रहा है कि ये वाला जो था हमारा यहाँ पे आंसर गलत दिया है, ठीक है, ऑफिशियल आंसर जो है वो क्या है, गलत है, तो आप चैलेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। I hope much better है कि आप अकेले चैलेंज ना करके ग्रुप वाइज चैलेंज करें। जैसे कि मान लीजिए आपके फोर फ्रेंड्स हैं या टेन हैं, तो आप एक साथ में होकर के उसको चैलेंज कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा तो है नहीं कि काफ़ी सारे क्वेश्चन होंगे, रैंडमली दो तीन मुश्किल से क्वेश्चन मिलेंगे आपको जो कि इस तरह के चैलेंज करने लायक होंगे, मोस्ट प्रोबेबल, है ना। तो आप लोग ग्रुप में मिलके कर सकते हैं, ठीक है। तो आपका जो इसके लिए चार्ज लगता है वो लगता है, ऑब्जेक्शन किसी में हो रहा है कि आंसर जो दिया है एनटीए ने वो गलत दिया है और हमने जो किया है वो सही किया है, तभी चैलेंज करना, ठीक है। तो आप जब चैलेंज करोगे तो मान लो टेन स्टूडेंट्स हो, है ना, तो थाउजेंड रुपीज़ आप डिवाइड कर लेना, पूल कर लेना, तो उससे क्या होगा कि सभी का ही काम हो जाएगा, वो फिर आप ही के लिए नहीं सारे बच्चों के लिए अच्छा बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं यही बताना चाहती थी कि आपको कैसे चेक करना है, option ID and question ID आएगा और जल्दी ही आने वाले हैं, जैसे ही आ जाएंगे तो मैं आपको उस समय भी वीडियो बना के दे दूंगी। और बताइएगा अगर कुछ और इसके बारे में नॉलेज चाहिए होगी तो मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगी, ठीक है। ये पूरी लिस्ट आती है इस तरीके से, सभी सब्जेक्ट की होगी, सोशियोलॉजी की है, है ना, हिस्ट्री की है, सभी सब्जेक्ट, सभी, ऐसा नहीं होगा कि आपके नहीं होंगे, है ना। ये तो इस तरीके से है। तो जो फेज़ वन फेज़ टू के हो चुके हैं, ठीक है, उनके तो बिल्कुल कंफर्म ही है। बाकी भी अभी यही माना जा रहा है कि सभी का आएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि किसी का, जैसे हिंदी वालों का हुआ था उनका भी आएगा ही आएगा, क्योंकि ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन अभी तक आया नहीं है। तो हम यही मानेंगे जो पेपर लीक की न्यूज़ थी वो बेकार थी या जो भी था उसके बारे में कोई भी एनटीए ने कोई नोटिस नहीं दिया, तो अभी हम उसे छोड़ देंगे। फिलहाल हम यही मानते हैं कि सभी सब्जेक्ट का जो है आंसर की आने वाला है। तो रेडी रहिएगा माय डियर फ्रेंड्स और बने रहिए हमारे साथ में। लेटेस्ट सारी न्यूज़ आपको बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में मिलेगी। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करिएगा। शेयर करने से हो सकता है कि अगर कोई ऐसा है जो सिटी में नहीं है जिसे नेट का इशू है फ्रेंड्स, आप फिर समझने की कोशिश करिएगा, उसके लिए आंसर की बहुत इंपॉर्टेंट होगी। जैसे आपके लिए इंपॉर्टेंस रखती है वैसे उसके लिए भी। तो हो सकता है अगर उसे ये नहीं पता हो आंसर की किस तरीके से उसे देखना है, तो फिर उसके लिए बहुत चैलेंजिंग हो जाएगा लास्ट मोमेंट पे, है ना। और ज़्यादा दिन के लिए आएगी नहीं, आप जानते ही हैं। तो इसलिए आप ये इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें, है ना। और आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए हमारे साथ में। Okay, bye bye friends.